हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनीता अनीताज लाइफ हब में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूं नारियल के लड्डू, जो इतनी टेस्टी और आसान रेसिपी है। अगर आपने आज तक कभी भी कोई लड्डू या मिठाई नहीं बनाया है, फिर भी इसे आप बना लेंगे। इतनी आसान और झटपट बनने वाली रेसिपी है और खाने में तो ये लाजवाब है। तो चलिए मिलकर बनाते हैं। नारियल लड्डू बनाने के लिए हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई को गैस पर रखेंगे, गैस को ऑन करेंगे और उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। घी के गर्म होने पर आधा कप दूध डाल देंगे। यहाँ पर मैंने उबला हुआ दूध लिया है। अब हम इसे गर्म होने देंगे। दूध में एक उबाल आ गया है। अब गैस को हम धीमा कर देंगे। आप चाहें तो गैस को बंद कर दें। मैंने गैस को पूरी तरह से धीमा कर दिया है। अब हम एक कप मिल्क पाउडर लेंगे और इसे थोड़ा थोड़ा करके दूध में मिलाएंगे और मिक्स करेंगे। फिर थोड़ा सा मिल्क पाउडर दूध में डालेंगे और फिर से मिक्स करेंगे। इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके मिल्क पाउडर डालेंगे और मिक्स करेंगे। अच्छे से चलाएंगे ताकि कोई लम्स ना पड़े। यहाँ पर मैंने पाँच बार में मिल्क पाउडर को डाला है और अच्छे से चला करके मिक्स कर लिया है। कोई लम्स नहीं पड़ा है। आप भी मिल्क पाउडर को थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, नहीं तो दूध में लम्स पड़ जाएंगे और लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे। अब हम इसे लगातार चलाते हुए एक मिनट और पकाएंगे। एक मिनट बाद दूध गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें मिश्री पाउडर डाल देंगे। आप इसमें पीसी हुई चीनी या बूरा डाल सकते हैं। अब हम इसे भी मिक्स कर लेंगे और डालेंगे थोड़ी सी इलायची पाउडर। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और थोड़ी देर पकाएंगे। अगर आपको हमारी ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिश्री पाउडर डालने के बाद हमने दो मिनट और पका लिया है। अब हम इसमें आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे और इसे भी थोड़ी देर पका लेंगे। कोकोनट डालते समय ध्यान रखें कि दूध बहुत गाढ़ा ना होने पाए, उसके पहले ही हमें नारियल को डाल देना है। अब हम नारियल और दूध को एक साथ पकाएंगे। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक मिक्सचर पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए और ये पैन से चिपकना ना छोड़ दें। लड्डू का मिक्सचर रेडी हो गया है। अब हम इसमें से थोड़ा सा मिक्सचर ले करके हाथ में चेक करेंगे। अगर इस तरह से गोली बनती है तो मिक्सचर परफेक्ट है। अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे और एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मिक्सचर को ठंडा होने देंगे। पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है, बस इतना ठंडा हो जाए कि हाथ में रखने पर हाथ ना जले। अगर मिक्सचर पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तो लड्डू ठीक से नहीं बनेंगे। मिक्सचर अब हल्का सा ठंडा हो गया है। अब हम इसको हाथों से चिकना कर लेंगे और एक चम्मच की मदद से थोड़ा सा मिक्सचर निकाल करके हथेली पर रखकर गोल शेप दे देंगे। अब हम इस तरह से हाथों से घुमाते हुए मिक्सचर को गोल करेंगे और लड्डू का शेप दे देंगे। उसके बाद इसके ऊपर सूखा नारियल लगाएंगे और एक बार फिर से गोल कर लेंगे।
इसी तरह से सभी लड्डू हम तैयार कर लेंगे। आप छोटा बड़ा जैसा चाहे बना सकते हैं, बस ध्यान रखना है सभी एक साइज़ के बनने चाहिए। उसके लिए आप कोई भी एक स्पून सेट कर लें, उससे आपके एक साइज़ के परफेक्ट सभी लड्डू बन जाएँगे। अगर एक साइज़ के सारे लड्डू बनते हैं तो देखने में वो अच्छे लगते हैं। इसी तरह से हमने सारे लड्डू बना लिए हैं। बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी लड्डू बन करके तैयार हुए हैं। आप भी ये लड्डू ज़रूर ट्राई करिएगा। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।